Welcome to Mamta's kitchen. Friends, last video में मैंने खट्टे अचार का मसाला बनाने की रेसिपी शेयर की थी और आज अभी मैं गुजराती मीठे अचार का मसाला बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये भी एकदम आसानी से बन जाता है और वो मसाला हमने बनाया था, इससे इसमें तीन से चार मसाले ज़्यादा पड़ते हैं और इस मसाले में से आप केरी और नींबू दोनों का मीठा अचार बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं परफेक्ट मेजरमेंट्स और टिप्स के साथ गुजराती मीठे अचार का मसाला। गुजराती मीठा अचार मसाला बनाने के लिए हाफ़ कप राई की दाल ली है, वन फोर्थ कप मेथी की दाल है, वन फोर्थ कप धनिया की दाल है, हाफ़ कप लाल मिर्च पाउडर है और वन एट्थ कप हमने सॉल्ट लिया है, ब्लैक पेपर है, हल्दी पाउडर है, सौंफ है और ये हींग है। स्ट्रॉन्ग हींग ली है हमने और ये सभी हमने वन टेबल स्पून लिया है और ये हमने हाफ कप पीनट्स ऑयल लिया है और सॉल्ट को हमने हल्का ड्राई रोस्ट कर लिया है। राई और मेथी की दाल को हमने और ये धनिया की दाल को हमने धूप में सूखा कर लिया है और ये धनिया की दाल को हम थोड़ा दरदरा पीस लेंगे, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। जस्ट हमें अपोजिट डायरेक्शन में मिक्सर चलाकर एक दो बार चलाकर इसे थोड़ा क्रश कर लेना है। तो हम क्रश कर लेते हैं। इसे हम मिक्सर जार में ले लेते हैं और इसे क्रश कर लेते हैं। तो ये हमने थोड़ा दरदरा पीस लिया है, इसे हम निकाल लेते हैं और ऑयल को हम गर्म करने के लिए रखते हैं और एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे। इसके अंदर हम सबसे पहले राई की दाल डालेंगे और इसे ऐसे खड्डा कर देंगे। उसके ऊपर ये मेथी की दाल डाल देंगे और ये धनिया की दाल को हम साइड में डालेंगे, ऐसे बीच में ऐसा खड्डा कर देंगे और ये सॉल्ट को हम ऐसे डाल देंगे। मीठा अचार है तो इसमें सॉल्ट कम पड़ता है, ये सॉल्ट भी हमने रख दिया है। और ये ब्लैक पेपर हमें एकदम इसे बीच में डालने हैं और हींग है उसे हम ऐसे फैला लेंगे। तो ये ऑयल भी हमारा गर्म हो चुका है और इसे ब्लैक पेपर के ऊपर सीधा डालना है, देख सकते हैं आप। और इसे तुरंत ही हमें ढक देना है और पाँच मिनट के बाद इसे हम खोल के देख लेते हैं, एकदम अच्छे से सब हो चुका है। और इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और हल्दी पाउडर और सौंफ ली है वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने ये गुजराती मीठे अचार का मसाला बनाया है। आप खट्टे अचार का मसाला भी इसी तरह एकदम इजीली घर पे बना सकते हैं। तो खट्टे अचार का मसाले की रेसिपी की लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो आप लिंक ओपन करके खट्टे अचार का मसाला भी घर पे आसानी से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इस तरह मसाला बनाकर इसमें से अचार बनाएंगे तो अचार बहुत ही टेस्टी बनेगा। मार्केट में इंस्टेंट pickle masala मिल जाता है, लेकिन उसमें थोड़ा बहुत कलर या तो प्रिजर्वेटिव रहता है, तो आप घर पे बनाएंगे तो ये हमारी हेल्थ के लिए हार्मफुल नहीं होगा। इस तरह बनाए हुए मसाले में से आप अचार बनाएंगे तो पूरे साल भर के लिए ये बिगड़ेगा भी नहीं और इसका कलर और टेस्ट वैसा का वैसा ही रहेगा। और पूरे साल भर के लिए आपके अचार का कलर एकदम लाल का लाल ही रहे, उसके लिए मैं एक एकदम आसान सी टिप्स आपको बताऊंगी। मसाला आपका बन जाए उसके बाद मसाले की क्वांटिटी के हिसाब से एक या दो चम्मच आप इसमें कैस्टर ऑयल डाल दें और अच्छे से इसे मिक्स कर ले और फिर आप इस मसाले में से अचार बनाएंगे तो पूरे साल भर के लिए आपके अचार का कलर लाल का लाल ही रहेगा और ये दिवेल यानी कि कैस्टर ऑयल अचार को प्रिजर्व भी करेगा। तो फ्रेंड्स, तैयार है परफेक्ट मेजरमेंट्स और टिप्स के साथ गुजराती मीठे अचार का मसाला। और नई नई अचार की रेसिपी के लिए कीप वॉचिंग Mamta's Kitchen.